सभी का स्वागत है। और देखिए आप सभी के सामने मैंने इस जगह Bank Nifty का चार्ट ओपन किया है। कल के दिन कैसी ओपनिंग आपको देखने को मिल सकती है, कहां पे बाइंग या कहां पे सेलिंग करना चाहिए, उसके पीछे का क्या साइकोलॉजी लेवल हो सकता है। देखिए मार्केट में कंटिन्यू गैप अप के साथ देखिए काम होते हुए दिखाई दे रहा है, गैप डाउन के साथ काम होते हुए दिखाई दे रहा है। लेकिन कल के दिन हमको कैसे काम करना है उसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ और साथ ही साथ आपको बताना चाह रहा हूँ कि आपको कहाँ पर कॉल या कहाँ पर पुट बाइंग करना चाहिए। अब देखिए इस जगह हुआ क्या था, यहाँ पर आपको सभी को पता हुआ कि एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली, लेकिन मैंने अपने Telegram चैनल पर इस जगह सीई बाइंग करने के लिए राय दी थी। अगर आपने अभी तक Telegram चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। उसके बाद इसमें एक कंटिन्यू तेज़ी देखने को मिली, क्योंकि जो मैंने इस जगह कॉल दिया था वो तीन सौ रुपये का दिया था और कहीं ना कहीं उसने हज़ार रुपये का हाई मारा था। लेकिन आज के दिन क्या हुआ, आज के दिन मार्केट फिर गैप के साथ ओपन हुआ, ठीक है। लेकिन हमने इस जगह क्या किया, हमने पीई बाइंग करने की राय दी। अब ऐसा क्यों, देखिए दोनों चीज़ों को आप समझिए। जब मार्केट नीचे की साइड ओपन हो रहा है तो वो एक बेस बना रहा है, यानी एफ आई एस है आपके नीचे की साइड बाइंग करने के लिए तैयार है। लेकिन जब मार्केट आपका ऊपर की साइड ओपन हो रहा है तो ऊपर की साइड फिर जो आपका लेवल है, जो आपके एफ आई एस है या आपके जो डी आई एस है, वो ऊपर के लेवल पे सेलिंग करने के लिए तैयार है। मार्केट देखिए हमेशा लेवल को रिस्पेक्ट करता है और आज तो इसने देखिए ऑल टाइम हाई भी मारा था, जो कि आपका इकतालीस हज़ार इस जगह हम देख लेते हैं इकतालीस हज़ार आठ सौ तीस के समथिंग का, ठीक है। ये आपका ऑल टाइम हाई भी हमको देखने को मिला था। फिर मार्केट में देखिए दो चीज़ें आपको समझना है कि एक तो ऊपर की साइड पीई बाइंग करना है, ये तो मैं कंटिन्यू आपको बताया, और नीचे की साइड सीई बाइंग करना है, इतना रूल आपको पता होना चाहिए, ठीक है। फिर उसके बाद देखिए मार्केट में एक साइकोलॉजी लेवल भी होता है, जो कि मैं आपको कल के दिन बता के गया था, एक जगह इकतालीस हज़ार पाँच सौ का, ठीक है। क्योंकि मार्केट मॉर्निंग में क्या ओपन हुआ था, इसके ऊपर ओपन हुआ था। देखिए बिल्कुल आप देखिए बिल्कुल इसके ऊपर ही ओपन हुआ, तो जो आपका रेजिस्टेंस था वो सपोर्ट का काम कर रहा था। लेकिन मार्केट ने जैसे ही फिर इस लेवल को ब्रेक किया नीचे की साइड, तो ये आपका क्या हो गया था, एक रेजिस्टेंस हो गया था। और फिर उसके बाद कभी भी देखिए मार्केट आपका इकतालीस हज़ार इकतालीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर नहीं गया, क्योंकि ये एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा था। और नीचे इसमें जो सपोर्ट हो रहा था वो सपोर्ट की अगर हम बात करें तो इकतालीस हज़ार सौ का हम सपोर्ट मान के चलते हैं, यानी मार्केट कहीं ना कहीं इस जगह चार सौ पॉइंटों के अंदर काम करता हुआ दिखाई दिया। और लेकिन शुरू में जो प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली वो देखने को मिली, लेकिन उसके बाद मार्केट आपका साइडवेज हो चुका था। कि जो हमने Telegram चैनल पर पब्लिश किए थे कॉल, वो मैं आपको बताना चाहूँगा। सबसे पहले तो देखिए आपको हमेशा मार्केट में व्यू को फॉलो करना चाहिए। इस जगह इकतालीस हज़ार छः सौ का मैंने इस जगह पीई बाइंग करने की राय दी थी, हमने अपने रिस्क को मैनेज किया था। और इस जगह इस टाइम देखिए जो आपका काम हो रहा था वो इकतालीस हज़ार छः सौ तीस के समथिंग था।
उसके बाद आप देखिए तो कंटिन्यू एक बड़ी सेलिंग आपको देखने को मिली। उसके बाद आप देखो तो कंटिन्यू यानी ऊपर से 400 से लेकर 500 पॉइंटों की फेल सेलिंग आपको देखने को मिली। तो आप सोचिए कि 400 से 500 पॉइंटों की जब सेलिंग देखने को मिलती है तो उसमें कितना ज़बरदस्त प्रॉफिट होता है और सभी प्रॉफिट आप इस जगह देख सकते हो। बाकी फ्री Telegram चैनल है, उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया, कोई भी चार्ज नहीं है, तो ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया। आज का वीडियो का लाइक एम हम रखते हैं 2000 लाइकों का। अब चलिए बात करते हैं बड़े चार्ट पर बड़े पैटर्न हमको किस तरीके से इस जगह दिखाई देते हैं। तो मार्केट में देखिए ऐसा नहीं है कि आज का प्रॉफिट बुकिंग आया तो हमको पैनिक देखना है, पैनिक नहीं करना है। देखिए आज का देखिए जो मार्केट में आपको जे वाला जो लेवल दिखाई दे रहा है इकतालीस हज़ार आठ सौ चालीस का, ठीक है, इकतालीस हज़ार आठ सौ चालीस का ये इसका हाई का लेवल है। अगर मार्केट इसके ऊपर निकलता है जब भी हम कहीं ना कहीं इस जगह अब सीई बाइंग करेंगे, ठीक है, पहली कंडीशन तो आप जी समझ लीजिए। पीई हम कब बाइंग कर सकते हैं, जब मार्केट अपने लो को ब्रेक करेगा, जो कि आज के दिन देखिए इसने ब्रेक नहीं किया था, इकतालीस हज़ार इकतालीस हज़ार एक सौ पचास के समथिंग ये इसका लो था। क्या था ये, इसका लो आपको देखने को मिला था। अब देखिए मार्केट जब तक अपने लो को ब्रेक नहीं करेगा जब तक हम सेलिंग नहीं करेंगे। लेकिन अब ये जे अपने लो को ब्रेक करता है, कैसे ब्रेक करता है, देखिए आपको पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम देखना है। मैंने कल भी आपको बताया था पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम हम देखेंगे। ऊपर से नीचे आया, इसने देखिए कंसोलिडेट किया, कंसोलिडेट किया, फिर नीचे की साइड लिखा। जब भी हम छोटे टाइम फ्रेम पे देखिए चार्ट को देखते हैं, जैसे कि मैंने आपको ये चार्ट बताया, तो इसमें हम क्या बाइंग कर सकते हैं, हम इसमें पीई बाइंग कर सकते हैं। बाइंग करने का देखिए चार्ट कैसा होता है, मार्केट में पैटर्न है नीचे की साइड, तो नीचे से देखिए ऐसे ऊपर जाता है, फिर एक कंसोलिडेट करता है, फिर अपने हाई को ब्रेक करता है। तो इस तरीके से हम सीई बाइंग करते हैं। अभी मार्केट क्या हो रहा है, ऊपर से नीचे आ रहा है। अगर ये देखिए अपने लो को इस जगह ब्रेक करता है, इकतालीस हज़ार एक सौ पचास को अगर ये ब्रेक करता है तो हम इसमें पुट की पोजीशन हम बना सकते हैं, यानी हम इसमें पुट बाइंग करके चल सकते हैं। फिर देखिए हमारा नीचे की साइड क्या टारगेट होगा, तो पहला टारगेट तो देखिए मैं आपको इस जगह बता देता हूँ जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें देखिए पहला टारगेट जो आपका देखने को मिलेगा वो इस जगह इकतालीस हज़ार इकतालीस हज़ार पचास का देखने को मिलेगा। दूसरे टारगेट की अगर हम बात करें तो दूसरा टारगेट जो आपको देखने को मिलेगा इसके अंदर वो इस जगह मैं आपको लिखना चाहूँगा एक चालीस हज़ार नौ सौ पचास रुपये का दूसरा टारगेट आपको देखने को मिलेगा। और लास्ट टारगेट की अगर हम बात करें तो चालीस हज़ार आठ सौ के समथिंग का आपको लास्ट टारगेट देखने को मिलेगा, यानी एक, दो और तीन टारगेट आपको इसके अंदर देखने को मिल जाएंगे। आपके मन में जो भी सवाल आता है मुझे कमेंट कीजिए। आजकल लाइक एम हम रखते हैं 2000 लाइकों का, तो मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोग इसको भी पूरा करोगे। आपके मन में जो भी सवाल है मुझे कमेंट कीजिए और फ्री Telegram चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। देखिए अब मैंने आप सभी के सामने एक जगह ऑप्शन चेन ओपन किया है जो कि देखिए 15 सितंबर का है। अब हम लगाएंगे 22 सितंबर का, ठीक है।
ऑप्शन चैन और एक्सपायरी का मतलब क्या होता है? देखिए आज के दिन एक्सपायरी था, यानी मार्केट हल्का हो चुका है, पोजीशन कट चुकी है। अब इस जगह देखिए डेटा काफ़ी कम आपको इस जगह देखने को मिलता है। कि मार्केट ने जो इस जगह क्लोजिंग दिया है वो मैं लिखना चाहूँगा आप सभी के सामने। देखिए क्लोजिंग जो दिया है वो इकतालीस हज़ार दो सौ के समथिंग का दिया है, ठीक है। ऊपर की साइड का जो रजिस्टर हम देखते हैं वो इस जगह देखिए जो सपोर्ट हम देखते हैं वो सपोर्ट हमको दिखाई देता है इस जगह। मैं आपको बताना चालू चाहूँगा चालीस हज़ार नौ सौ का जी हमारा एक सपोर्ट है और यही लेवल हमको कहीं ना कहीं एक सपो लो में मदद करेगा। ऊपर की साइड की अगर हम लेवल की बात करें तो ऊपर की साइड देखिए जो हमको दिखाई देता है वो इकतालीस हज़ार पाँच सौ का है। अब इसी लेवल पे आज के दिन मार्केट ने काफ़ी काम किया। जब जब मार्केट इस लेवल पे आता था मार्केट नीचे की साइड जाता था और हमको पीई बाइंग करने की अपॉर्चुनिटी देखने को मिलती थी। यानी ऊपर के लेवल यही लेवल था जो हमको कहीं ना कहीं पीई बाइंग करने का मौका दे रहा था। लेकिन अगर मार्केट नीचे की साइड ओपन हो जाता है यानी चालीस हज़ार नौ सौ के समथिंग हो जाता है तो इस जगह हम सीई बाइंग करके चल सकते हैं। देखिए मार्केट में दो तरीके के लोग होते हैं। एक होते हैं अपने रिस्क को मैनेज नहीं करते, कभी भी मार्केट देखिए उन्होंने इस जगह तीन सौ रुपये में कुछ बाइंग किया है या इस जगह तीन सौ पचास में कुछ बाइंग किया है, तो वो अगर नीचे इस जगह सौ रुपये पे भी आ जाता है तो वो इस जगह नहीं निकालते। काफ़ी लोग ऐसे होते हैं जो छोटा सा स्टॉप लॉस रखते हैं। तो अगर मार्केट हमको नीचे की साइड मिलता है तो फिर बहुत अच्छा मौका है, नीचे की साइड तो हमको बाइंग करना चाहिए सीई जो कि चालीस हज़ार नौ सौ का है, ठीक है। ऊपर की साइड अगर मार्केट मिलता है जो कि मैंने आपको बताया इकतालीस हज़ार पाँच सौ के समथिंग का, तो उस जगह हमको सेलिंग करने की भी अपॉर्चुनिटी देखने को मार्केट नीचे की साइड ओपन होता है तो उसमें हमको कैसे काम करना चाहिए वो मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि देखिए काफ़ी लोगों को इस जगह लगता है कि मार्केट नीचे की साइड ओपन हुआ है, हमको बाइंग करने की अपॉर्चुनिटी नहीं देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे देखिए कुछ चीज़ें मैं आपको बताना चाहूँगा। आपको याद होगा ये वाला लेवल जो कि मार्केट ने देखिए इस जगह ऊपर की साइड ब्रेक किया था, चालीस हज़ार आठ सौ का लेवल हुआ करता था और इसी लेवल से देखिए मार्केट कंटिन्यू तेजी आपका दिखाता हुआ दिखाई दिया। और इसी लेवल से देखिए मार्केट ने जो आपका ऊपर की साइड हाई मारा था वो इकतालीस हज़ार आठ सौ के समथिंग का मारा था, यानी नीचे के लेवल से आपको 900 से लेके हज़ार पॉइंटों की इस जगह तेजी देखने को मिली, ठीक है। अब मार्केट अगर इसी लेवल पर फिर से नीचे के साइड आता है तो आप क्या बोलोगे कि भाई ये फिर से अपॉर्चुनिटी दे रहा है, यानी इस जगह हमको फिर से अपॉर्चुनिटी मिल रहा है। और आपने देखा ही होगा कि मार्केट देखिए इस जगह लगातार इस जगह सपोर्ट बना रहा था, अगर ये सपोर्ट को ब्रेक भी कर देता है तो हमको एक चांस लेना चाहिए नीचे की साइड, जो कि मैं लिखना चाहूँगा चालीस हज़ार आठ सौ के समथिंग। इस लेवल पे हम कहीं ना कहीं इस लेवल पे देखिए हम कहीं ना कहीं सीई बाइंग करके चल सकते हैं, ठीक है। अब बाइंग कैसे करना है चीज़ों को समझो। मार्केट नीचे ओपन हुआ, नीचे ओपन हुआ, थोड़ा कंसोलेट किया, कंसोलेट किया, कंसोलेट किया और फिर ऊपर निकल गए, ठीक है। यानी इसने क्या किया कि अपने हाई को ब्रेक किया, जब भी तो पावर आया ना इसके अंदर। देखिए यहाँ पे मैं इसका एग्जाम्पल भी दिखाना चाहूँगा, ये एग्जाम्पल है। मार्केट नीचे ओपन हुआ, इस जगह देखिए कंसोलेट किया और फिर इसने अपने हाई को ब्रेक कर दिया, तो ब्रेक किया फिर तेजी तो आप सभी के सामने है कि कितना ज़बरदस्त तेजी आया था। इसी तरीके से हम इस जगह काम करके चल सकते हैं। बस कंडीशन हमारा इतना सा है कि इस जगह चालीस हज़ार आठ के नीचे नहीं जाना चाहिए, यानी इसके नीचे मार्केट नहीं जाना चाहिए। इसके नीचे गया तो हम सीई बाइंग नहीं करेंगे, अगर इसके ऊपर ही मिलता है तो हम बाइंग करके चल सकते हैं, ठीक है। फिर देखिए इसमें हमारा टारगेट क्या होगा, तो टारगेट की बात कर लेते हैं, वो इंपॉर्टेंट है काफ़ी ज़्यादा। तो पहला टारगेट तो देखिए इस जगह जो आपको देखने को मिलेगा वो चालीस हज़ार नौ सौ पचास का देखने को मिलेगा। दूसरे टारगेट की बात करें तो इकतालीस हज़ार सौ के समथिंग का देखने को मिलेगा। दूसरे टारगेट की बात करें या तीसरे टारगेट की बात करें तो यहाँ पे तीसरा टारगेट आपको इकतालीस हज़ार तीन सौ के समथिंग का देखने को मिलेगा। यानी हम इन मार्केट में इस तरीके से काम करके चल सकते हैं। देखिए अब मैंने आप सभी के सामने इस जगह वन आवर्स का चार्ट ओपन किया है। देखिए मैं सबसे पहले तो अपना व्यू देना चाहूँगा कि मुझे ऐसा लगता है कि आपको नई जो बाइंग करना पड़ेगा वो ऊपर ही कीजिए, ठीक है। अगर ये इस लेवल के ऊपर निकलता है, मैं फिर से लिखना चाहूँगा इकतालीस हज़ार आठ सौ के ऊपर निकलता है जब भी आपको कहीं ना कहीं सीई के बारे में सोचना चाहिए, उससे पहले नहीं सोचना चाहिए। नीचे की साइड अगर मिलता है तो नीचे की साइड हम सीई बाइंग करने की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं, जो कि मैं अपने Telegram चैनल पे दे दूंगा। और मार्केट अगर इस लेवल को नीचे की साइड ब्रेक करता है तो उसमें हम पीई बाइंग करने की कोशिश कर सकते हैं। आज का लाइक का टारगेट मैंने आपको बता दिया है, दो हज़ार लाइकों का टारगेट है, उसको पूरा कीजिए। आपके मन में जो सवाल है मुझे कमेंट कीजिए और हमारे Telegram चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।